हेलो, तो मुंबई में सालत तीन महिने से जादा बितानी के बाद मुझे चाहिए था ब्रेक, ठोकि बीटी हो रही है, अब ब्रेक के लिए अपने घर और अपने शहर से जादा अची जगा कौन सी हो सकते हैं, लेकर किसमा इतनी घराब तो मुझे अपने शहर का टेकी थी नह कालना था, अब कुछ भी का मतलब है बैक से खेला, फाइनली ट्रेन आगे और हमको एक पूरा खाली गैबिन मिला, अपना सामान लगके काफी कमफरेबल होकर बैठ रहे, शायद कुछ जादा ही कमफरेबल, अब बस कुछ 20 घंटे का सफर करके दिल्ली पहुंचना था, तो हाँ, वही स्टेशन जहां जब वी मेट में गीत और आदेते थे, बहुत देर पड़े रहने के बाद उतने का सोचा और अभी ब्रश भी करना था, हाँ, इस ट्रैवल करने के लिए मैंने ब्रश लख लिया, learning from past mistakes, थोड़े देर बाद पहुंचे कोटा, वो शहर जहां अकल से रास्ते के लिए थोड़े से केले, येस, हिल्दी फूर, खा पी कर वापस अराम करने का समय था, क्योंकि सफर अभी बहुत लंबा है, लेकिन बाहर के नजारे काफी सुन्दर, इस बाहर के नजारे को थोड़ा और करीब से देखने आए, यहां पर ये आंकी मिली, जो की फुल मेन कैरेक्टर वाइज दे रही थी, और ये experience हमको भी चाहिए था, हवा से बात करते करते, ट्रेन पहुंची श्री क्रिश्न की जनभून, यानि की मतुरा, जहां हमें बहुत घंतों बाद चाय नसीब हुई, भला हो उस चाय वाले का, अब मतुरा आकर यहां के मशूर पेड़े कैसे मिस कर देते, मतुरा पे एक घंटे की इंतजार ने सब को ठका दिया, अब बस किसी तरह घर पहुँचकर सोना था, फाइनली, इतने लंबे सफर और इंतजार के बाद प्रेन ने डिली पहुचा दिया, और अब समय आ चुका था उतरने का, आखिर कार दिली में कदम लखा, काफी मिक्ट फिलिंग्स वाला सफर रहा, बद अपनी मंजिल पे पहुचने की खुशी के सामने सब अच्छा लगता है,